बॉलिवूट के रॉक स्टार सिंगर मीका सिंग 10 जून को अपना 43 जनम दिन मना रहे हैं लॉक्टाउन का वक्त है ऐसे में मीका ने बर्दे सेलिब्रेशन को लेकर कोई ब्लानिंग नहीं की थी लेकिन पॉलोसी और दोस्तों का भी कोई फर्ज होता है कॉमेडी की दुनिया के बादशाह कपिल शर्मा ने इस फर्ज को बखुबी निभाया है एक जिगरी दोस्त और उससे भी अच्छे पडोसी होने के नाते कपिल शर्मा और उनकी पतनी गिन्नी चत्रत ने मीका पाजी के जंदिन को खास बना दिया कपिल ने गिन्नी के साथ मिलकर मीका के बर्दे की ऐसी प्लानिंग की कि खुद मीका सिंग भी हैरान रह गया दरसल कपिल की वाइब गिन्नी ने मीका सिंग के लिए अपने हाथों से स्पेशल चॉकलेट केक बनाया है कपिल ने इंस्टाग्राम स्टोरी पर मीका सिंग के बर्दे सेलिबरेशन के वीडियो शेयर किये हैं मीका सिंग इसमें बता रहे हैं कि यह प्यारा सा केक उनकी गिन्नी भावी ने बनाया है मीका केक काटते हैं और पीछे कपिल शर्मा और बागी लोग बर्दे सौंग का रहे हैं वीडियो शेयर कर कपिल शर्मा ने इंस्टाग्राम पर लिखा है हैपी बर्दे मीका बाजी बहुत सारा प्यार और शुब काम नाय कपिल शर्मा और मीका सिंग की अजुगल बंदी इससे पहले भी देखने को मिली थी दोनों एकी बिल्डिंग में उपर नीचे रहते हैं ऐसे में जनता कर फ्यो के वक्त जब कोरोना वार्योर्स को सलाम करने का मौगा आया था तब मीका सिंग और कपिल शर्मा ने घर की बालकनी में साथ मिलकर ड्रम बजाया था मीका सिंग कपिल शर्मा के कॉमेडी शो में भी शिर्कत कर चुके हैं कुछ वक्त पहले मीका से एक्ट्रस चाहत खन्ना के साथ क्वारंटीन लव म्यूजिक वीडियो को लेकर चाचा में थी जो अपरेल 2020 में रिलीज हुआ उसी दोरां चाहत खन्ना संग उनके अफ़ेर के खबरे भी उड़ने लगी थी हलांकि मीका ने इसे सिर्फ दोस्ती का नाम दिया मीका पाजी को जम दिन पर धेर सारी बधाईया मिल रही है उनकी इंस्टा स्टोरी बर्दे विशस से भरी हुई है नव भारत टाइम्स की उसे भी सावन में अपने गीतों से आग लगाने वाले मीका सिंग को जनम दिन की ठेर शारी शुब काम ना है और हां मीका पाजी आज की पार्टी आपकी तरब से प्यूरो रिपोर्ट नव भारत टाइम्स प्यूरो रिव भारत टाइम्स